एक छोटा गांव था, जहां एक पुराने पेड़ के पास एक खंडहर हवेली थी। लोगों का कहना था कि वहां एक खूनी चुड़ैल रहती है। किसी ने उसे कभी देखा नहीं, लेकिन उसकी कहानियां पूरे गांव में प्रचलित थी। एक रात गांव का एक युवक रमेश, जो इन कहानियों पर विश्वास नहीं करता था, दोस्तों के साथ चुनौती के तौर पर उस हवेली में जाने का निश्चय करता है। आधी रात को जब पूरा गांव सो रहा था, रमेश अकेले ही उस खंडहर हवेली की ओर चल पड़ा। हवेली के पास पहुंचते ही उसे ठंडी हवा का झोंका महसूस हुआ और अजीब सी खामोशी छा गई। जैसे ही वह हवेली के अंदर कदम रखता है, दरवाजे अपने आप बंद हो जाते हैं। चारों तरफ घना अंधेरा और सन्नाटा था। अचानक उसे एक धीमी आवाज सुनाई दी, जैसे कोई सिसक रहा हो। आवाज का पीछा करते हुए वह हवेली के एक कमरे में पहुंचता है, जहां एक टूटा हुआ आईना और पुराने कपड़ों का ढेर पड़ा था। और वह चीखने लगा, लेकिन उसकी आवाज बाहर तक नहीं पहुंच सकी। चुड़ैल ने अपनी हड्डियों से भरी उंगलियों को उसकी तरफ बढ़ाया। अचानक हवेली में एक जोरदार ठहाका गूंजा और रमेश को लगा कि उसकी सांसें थम गई है। कुछ ही पलों में वह जमीन पर गिर पड़ा और उसकी आंखें हमेशा के लिए बंद हो गईं। अगले दिन गांव वालों ने रमेश को हवेली के बाहर मृत पाया। उसके चेहरे पर खौफनाक डर की छाप थी। तब से गांव में किसी ने भी उस हवेली के पास जाने की हिम्मत नहीं की और खूनी चुड़ैल की कहानी हमेशा के लिए गांव के लोगों के दिलों में बसी रही।